नमस्कार, मैं हूँ Suresh Chavhanke और आप देख रहे हैं बिंदास बोल। बिंदास में हम आपके सामने फिर एक ऐसा मुद्दा लेकर आए जिस पर पूरे देश को बोलना होगा, क्योंकि ये आपकी बहन, आपकी बेटी, आपके परिवार के ऐसे सदस्यों के बारे में निर्णय हो रहा है जिस पर अगर आप नहीं बोलेंगे तो ये पूरा जाल बीत चुका है और उसमें आपके बच्चे, हमारे परिवार के मछली की तरह फंसना तय है। जी हां, मुद्दा है, सरकार ने नियम किया है, कानून लाया है और कहा है कि शादी तो 18 साल में होगी, लेकिन उसके पहले 2 साल 16 साल से आप शारीरिक सम्बन्ध बना सकते हैं। यह कैसी विडंबना है? मैं मनमोहन सिंह को सवाल पूछता हूँ, माफ करिए मनमोहन जी, आपकी बेटी तो शायद 16 साल की अब नहीं होगी, लेकिन आपकी नाती 16 साल की, 18 साल की होगी, तो क्या आप उसको ये कहेंगे कि तुम शादी तो 18 साल में करो लेकिन तुम शारीरिक सम्बन्ध 16 से बना सकती हो? मनमोहन जी शायद आप ये अपने नाती को कह भी सके, लेकिन मेरी बेटी को, मेरी बहनों को कहने का अधिकार आपको नहीं है और अगर आप इस अधिकार पर अतिक्रमण कर रहे हैं तो ये देश इसको कभी स्वीकार नहीं करेगा। मैं व्यक्तिगत आरोप की बात नहीं कर रहा हूँ, ये पूरे सवा सौ करोड़ जनता का ये देश है, आखिर इसको सरकार देना क्या चाहती है? मनमोहन सिंह ने क्या दिया इस देश को? अर्थशास्त्री के तौर पर तो पूरा गणित गड़बड़ा गया, लेकिन संस्कृति के नाम पर इस देश में मनमोहन सिंह कहते हैं कि लिव इन रिलेशनशिप में रहो, शादी करने की क्या जरूरत है, यह व्यवस्था तो पुरानी हो गई है। सरकार इसके लिए हलफनामा कोर्ट में देती है। समलैंगिक संबंधों के लिए इस देश में छूट मिलनी चाहिए, इसका पुरजोर से प्रचार किया जाता है, उसका सरकार विरोध करना तो दूर, उसके लिए भी सहमति देती है। इस देश का सर्वोच्च न्यायालय लिव इन रिलेशन का उदाहरण देते हुए राधा श्री कृष्ण जैसे पवित्र रिश्ते का अपमान करता है। मनमोहन सरकार इस देश को देना क्या चाहती है? सेक्स एजुकेशन। आखिर मनमोहन सिंह के इस देन को इस देश की देन नहीं बल्कि इस देश का नुकसान है, और इसलिए इस देश ने इस विषय के खिलाफ बिंदास होकर बोलना जरूरी है। आइए इस पूरे एक घंटे में आपको हमको इसी विषय पर चर्चा करनी है कि आखिर क्या यह सरकार अनैतिकता फैला रही है। सरकार की तो अपने राजनीतिक दलों के साथ लिव इन रिलेशनशिप चल ही रही है जो शादी के बगैर के संबंधों की है, लेकिन ये इस देश को इसलिए मजबूर नहीं कर सकते। कोई कानून हमारे संस्कृति के, हमारे तत्वों को, हमारे मान्यताओं को, हमारे आधार को इस तरीके से नेस्तनाबूत नहीं कर सकता, तोड़ मरोड़ नहीं कर सकता। आइए।